Hello traders, welcome back to the another intraday stock video. आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे, तो वीडियो पे आप पूरा बने रहे। और अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, आपको वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है और आपको वहाँ लाइव मार्केट अपडेट भी देखने के लिए मिलता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। तो ट्रेडर्स पहले हम बात कर लेते हैं प्रीमियम ग्रुप के बारे में, जो कि हमारा पेड इक्विटी प्रीमियम ग्रुप में हमें जो कि तीन स्टॉक दिए थे। फर्स्ट स्टॉक था सेंचुरी प्लाई की तरफ से, जिसमें आप देखते सकते हैं ये 669 से ये 680 के पास गया है। ये स्टॉक हमारा अच्छा खासा जैकपॉट साबित हुआ। और हमारा ये जेएसडब्ल्यू स्टील भी था, जो कि हमारा बाइंग पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, तो ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। और ट्रेडर्स थर्ड स्टॉक जो हमारा वहाँ एंट्री पोजीशन ट्रिगर नहीं हुआ। तो अगर ट्रेडर्स आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको सिर्फ one double nine per month मिल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप अभी जाके वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स बात कर लेते हैं हमारा सेकंड प्रीमियम ग्रुप जो कि एफएनओ है, जिसमें हम बैंक निफ्टी का फर्स्ट कॉल दिए थे, जिसमें हमें एसएल देखने को मिला। फिर से ट्रेडर्स हम सेकंड कॉल बना था तो सेकंड हम कॉल दिए थे जो कि चौवालीस तीन सौ सी का था। इसमें ट्रेडर्स हमें अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला। ये स्टॉक में हमें अच्छा खासा टारगेट देखने को मिला। तो इसमें जो हमारा एसएल आज ही का आज रिकवर हो गया। तो ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा, ये कॉल जो था अच्छा खासा था। अगर ट्रेडर आप हमारा एफएनओ ग्रुप से भी जुड़ना चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, अभी जाके वहां कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स बात कर लेते हैं आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो आज का हमारा फर्स्ट स्टॉक जो था औरोबिंदो फार्मा की तरफ से था, जिसमें ट्रेडर्स हमें यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला। तो ट्रेडर्स आपको प्रॉपर वेट करना है, आपको एंट्री पोजीशन। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कंटिन्यू रेड कैंडल के बाद यहाँ पे ये ब्रेकडाउन दिखाया, तब हमारा यहाँ एंट्री पोजीशन ट्रिगर हुआ, जो कि ये दोनों टारगेट था। जबकि स्टॉक ने लो बनाया लगभग ये, ये लो बनाया लगभग 820 के पास। तो इसमें जो है हमारा फर्स्ट टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया, ये सेकंड टारगेट को करीब रहा। तो ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं इसमें आपका कैसा ट्रेड रहा। तो आज का हमारा सेकंड स्टॉक था ट्यूब इन्वेस्ट की तरफ से, जिसमें ट्रेडर ये जो स्टॉक जो है हमारे लेवल से बहुत ही ज़्यादा ऊपर ओपन हो गया। ये स्टॉक ओपन ही हुआ 2915 के पास, तो ये स्टॉक हमारा लेवल से बहुत ऊपर हुआ, तो ये स्टॉक हमारा अवॉइड हो गया। तो अगर केस कोई भी स्टॉक गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग होता है तो उस केस में आपको वो स्टॉक को अवॉइड करना है, उसमें आपको ट्रेड नहीं लेना है। तो ये स्टॉक हमारा अवॉइड हो गया। तो आज का हमारा थर्ड स्टॉक था अदानी पोर्ट की तरफ से। ये भी स्टॉक में हमें शॉर्ट सेल पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा एंटी पोजीशन था, जो कि यहाँ पे ब्रेकडाउन दिखाया, जो कि ये हमारा ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने लो बनाया लगभग ये 798 के पास। तो इसमें भी हमारा फर्स्ट टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हुआ, सेकेंड टारगेट का करीब रहा। तो ये भी स्टॉक जो है हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें भी ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कॉमेंट करके बता सकते हैं।
तो ट्रेडर्स आज का हमारा फोर्थ स्टॉक था अंबुजा सीमेंट की तरफ से, जिसमें ट्रेडर्स हमें ये लेवल था जिसमें ये ब्रेकडाउन देखने को ही नहीं मिला, तो ये स्टॉक यहीं से रिवर्स है, इसमें हमारा कोई सा लेवल ट्रिगर नहीं हुआ, तो ये स्टॉक हमारा अवॉइड हो गया। तो ट्रेडर्स अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले, आपको यहाँ प्रॉफिटेबल इंट्राडे स्टॉक वीडियो देखने के लिए मिलता है। तो ट्रेडर्स अब हम बात करते हैं कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स फर्स्ट स्टॉक हमारा हो जाएगा इंडसइंड बैंक की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। पहले आप इसमें देख सकते हैं ये जो ट्रेंड लाइन जो आ रहा है ये मल्टीपल टाइम यार सपोर्ट की तरफ फॉलो कर चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये हायर हाई बनाते जा रहा है, यहाँ पे फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकंड टाइम, फिर ये थर्ड टाइम। और ट्रेडर इसमें देखें तो यहाँ पे एक छोटा काइंड ऑफ ये एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस बना रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं ये भी एक रेजिस्टेंस की तरफ फोर्स कर चुका है और यहाँ पे मल्टीपल टाइम ये रेजिस्टेंस को रिटेस्ट कर चुका है। अगर ट्रेडर कल चांस है अगर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे एक अच्छा बाइंग पोजीशन देखने के लिए मिलेगा। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करेगा तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1412 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1416 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1420 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1408 का। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको कल इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ब्रेकआउट नहीं करता है, अगर ट्रेडर कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन अगर मार्केट नेगेटिव रहता है तब इसमें आपको शॉर्ट सेल पोजीशन के लिए जाना है। पहले आपको बैंक निफ्टी को ट्रैक करना है, अगर वो बैंक निफ्टी नेगेटिव रहेगा तब आपको ये ट्रेंड लाइन के नीचे कैंडल क्लोज होने पे आप शॉर्ट सेल पोजीशन भी बना सकते हैं। तो कल के लिए हमारा ये फर्स्ट इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा टाइटन कंपनी की तरफ से। इसमें ट्रेडर्स देखिए तो इसमें एक हॉरिजॉन्टल टाइप का ये सपोर्ट बना रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं ये सपोर्ट को ये मल्टीपल टाइम या सपोर्ट की तरह भी फॉलो कर चुका है, ये मल्टीपल टाइम या रिटेस्ट कर चुका है। अगर ट्रेडर कल चांस है अगर ये सपोर्ट से नीचे ये ब्रेकडाउन करेगा तब आपको यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो अगर ट्रेडर्स ये कल ये सपोर्ट से नीचे ब्रेकडाउन करता है तब आपको यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 3040 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट इसमें रखेंगे 3030 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 3020 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 3050 का। अगर ट्रेडर ये ब्रेकडाउन करके निकलता है तब आपको यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। और ट्रेडर इसमें तो देखिए ये सपोर्ट जो है ये जब भी ये सपोर्ट देता है यहाँ से एक रिवर्सल भी देखने के लिए मिलता है। अगर ट्रेडर कल चांस अगर ये ब्रेकडाउन नहीं करता है, अगर यही सपोर्ट से यहाँ रिवर्सल देखने के लिए मिलता है तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 3054 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट इसमें रखेंगे 3060 का, सेकंड टारगेट रखेंगे 3070 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 3048 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये रिवर्स करके ऊपर जाएगा यहाँ से फिर से, तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए हमारा ये सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें।
तो कल के लिए हमारा थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा एक्सिस बैंक की तरफ से। पहले ट्रेडर्स इसे वन डे के टाइम फ्रेम में देखें तो ये एक हॉरिजॉन्टल टाइप का ये बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस बना रहा है, ये कंटिन्यू यहाँ से एक रेजिस्टेंस बना रहा है। आप देख सकते हैं वन डे के टाइम फ्रेम में भी एक अच्छा खासा एक हॉरिजॉन्टल टाइप का ये रेजिस्टेंस बना रहा है। तो ट्रेडर्स अगर कल ये ब्रेकआउट करेगा इस लेवल को तब आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिलेगा। तो ट्रेडर्स पहले इसे फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में लाते हैं। तो ट्रेडर्स आप इसको 15 मिनट के भी टाइम फ्रेम में देख सकते हैं, यहाँ पे बार बार ये हॉरिजॉन्टल टाइप का ये रेजिस्टेंस बना रहा है। अगर ट्रेडर ये लेवल को ये तोड़ेगा तब आपको एक अच्छा मूव देखने के लिए मिलेगा, जिसमें हमारा ये लेवल बाइंग पोजीशन में लेवल हो जाएगा 994 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट इसमें रखेंगे 998 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1002 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 990 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये ब्रेकआउट करेगा तब आपको यहाँ पे एक अच्छा मूव देखने के लिए मिलेगा। अगर ये ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे कल बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट नहीं करता है तब आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें एक ट्रेंड लाइन जो आ रहा है मल्टीपल टाइम या सपोर्ट की भी तरह फॉलो कर चुका है। आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकेंड टाइम। अगर ट्रेडर कल ये चांस है अगर ब्रेकआउट नहीं करता, ये ट्रेंड लाइन के नीचे कैंडल क्लोज करेगा तब आपको उस केस में शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 984 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट इसमें रखेंगे 980 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 976 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 988 का। तो कल के लिए हमारा ये थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर ट्रैक करें। तो बात कर लेते हैं कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक। कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक हो जाएगा महिंद्रा एंड महिंद्रा की तरफ से। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी देखें तो आप ये भी हॉरिजॉन्टल टाइप का ये एक रेजिस्टेंस बना रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल टाइम रिटेस्ट कर चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं बार बार ये मल्टीपल टाइम ये रेजिस्टेंस को रिटेस्ट कर चुका है। अगर ट्रेडर कल ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करेगा एक अच्छा वॉल्यूम के साथ तब आपको यहाँ पे एक बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा वन ट्रिपल फाइव से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे वन डबल फाइव नाइन का, सेकेंड टारगेट रखेंगे वन फाइव सिक्स थ्री का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे वन डबल फाइव वन का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये ब्रेकआउट करके निकलता है तब आपको कल इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट नहीं करता है, फिर से ये रेजिस्टेंस को रिटेस्ट करके ये नीचे की साइड आएगा तब आपको उस केस में शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1543 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 1540 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 1537 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 1546 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के नीचे जाएगा तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए हमारा ये फोर्थ इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन हो जाए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।